तो दोस्तों लेकर आ गया हूं आपके लिए top three best miui twelve themes of the day की एक और न्यू स्पेशल वीडियो। और इस तरह की वीडियो में हम बात करते हैं काफ़ी कूल ऑसम थीम्स के बारे में। तो दोस्तों अगर आपके पास भी मी, रेडमी, पोको का कोई मोबाइल है और इस तरह की थीम्स को आप अपने फ़ोन में ट्राई करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, क्योंकि आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन से रिलेटेड एक थीम की। साथ में ही आज बात करेंगे एप्पल वाले बूट एनिमेशन की। और अगर आपको आईओएस वाला कंट्रोल सेंटर चाहिए हो या फिर आईफोन वाला कंप्लीट लुक चाहिए हो तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। वीडियो का लाइक टारगेट है हंड्रेड। I hope कि आप इसे आसानी से कंप्लीट करा देंगे। सब्सक्राइब कीजिए Digital Avatar चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मिल सके मेरी वीडियोज के अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो फर्स्ट थीम इसका नाम है Neon Space, डिजाइन का नाम है सूरज, और ये थीम आपको थीम स्टोर पर मिल जाएगी। अगर लिंक इन थीम्स के हुए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पर इसका होम स्क्रीन लुक आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का देखने को मिलता है, जिसमें आपको एस्ट्रोनॉट एक प्लेनेट पर कुछ इस तरह का वॉलपेपर है, काफ़ी कलरफुल सा, मुझे काफ़ी पसंद आया। इसके साथ में यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर का लुक है देख सकते हैं आप कि इसमें आपको कुछ यहाँ पर ब्लैक और वाइट का कॉम्बिनेशन दिया गया है। तो ये कुछ कंट्रोल सेंटर का लुक मिल जाता है। सिंपल सा आपको जो नोटिफिकेशन पैनल है वो देखने को मिल जाता है। डायल पैड की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह का डायल पैड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो है सेटिंग का लुक दिखाई देते हैं, तो ये कुछ सेटिंग का लुक देखने को मिल जाता है जो कि आपको डिफ़ॉल्ट सा ही देखने को मिलता है। अब इस थीम में मुझे क्या पसंद आया तो इसका जो वॉलपेपर है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। क्लॉक विजिट ठीक ठाक है। और यहाँ पर जो आइकन है वो देख सकते हैं काफ़ी मिनिमलिस्टिक से आपको नियॉन आइकन देखने को मिल जाते हैं। तो जो इस थीम को मतलब परफेक्टली सूट करते हैं ये आइकन। साथ में यहाँ पर लॉक स्क्रीन की बात करें तो लॉक स्क्रीन पर आप देख सकते हैं क्लॉक विजिट काफ़ी अच्छी सी है। स्लाइड करके यहाँ पर अनलॉक का ऑप्शन है, तो ये जो है स्वाइप अप करके अनलॉक का ऑप्शन होता है, यहाँ पर स्लाइड का ऑप्शन दिया है। तो दोस्तों अब जो नेक्स्ट थीम इसका नाम है iOS fifteen mix, design का नाम है ऋतिक शर्मा। ये थीम का जो लिंक है अगर हो सका तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वरना आप बाई नेम या डिजाइन के नेम से सर्च कर लीजिए। तो इसमें जो वॉलपेपर है आपको आईओएस वाला मिल जाता है। पूरी जो थीम है उसमें आई आईफोन का लुक आपको या आईओएस का लुक देखने को मिलेगा। कंट्रोल सेंटर कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो लुक है वो मैं आपको डार्क मोड में अभी दिखा रहा हूँ। तो डार्क मोड में कैसा लुक देखने को मिलेगा, क्योंकि जो आईफोन वाली थीम होती हैं वो डार्क में ज़्यादा अच्छे से समझ में आते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए आप आईओएस वाला यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट या डायल पैड का जो यूआई है वो देखने को मिल जाता है। सेटिंग का यूआई भी आपको बिल्कुल आईफोन की तरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आइकन वगैरह इसके सेटिंग्स में जो दिए गए हैं।
तो दोस्तों अगर आप इसके अबाउट फ़ोन वाले सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक M I U I thirteen जैसा लोगो देखने को मिलता है। ये पता नहीं फ्यूचर में M I U I thirteen का लोगो ही है, पर यहाँ पर कुछ इस तरह का देखने को मिलता है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया इसका। और इसके अलावा यहाँ पर बात कर लें दोस्तों इसके जो आइकन पैक है, तो iOS से रिलेटेड थीम है तो आइकन पैक भी आपको iOS वाला देखने को मिल जाता है। विजिट आपको जो है क्लॉक विजिट वो भी आपको iOS वाली देखने को मिल जाते हैं। कंप्लीट लुक इसमें आपको आईफोन वाला दिया गया है। लॉक स्क्रीन की अब बात कर लें तो लॉक स्क्रीन पर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी आपको जो आईफोन वाला लुक जो वॉलपेपर है वो देखने को मिल जाता है। इसमें कंट्रोल सेंटर भी आपको आईफोन वाला देखने को मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर वर्क करती हैं। देखिए यहाँ जो कैलकुलेटर है वो कुछ आपको इसी स्टाइल में देखने को मिल जाता है, आईफोन स्टाइल में। इसके अलावा यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का भी ऑप्शन है, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं म्यूजिक कंट्रोल वाली विजिट से। और अगर यहाँ पर आप इसके जो डेटा है, वाईफाई, ब्लूटूथ, तो उसे भी आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें जितने भी ऑप्शन हैं काफ़ी ऑप्शन यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो डेटा वाला ऑप्शन है या जो वाईफाई, ब्लूटूथ, वो सब कुछ आप लॉक स्क्रीन से ही कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई फेक यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दे दिया गया है, तो काफ़ी ऑप्शन यहाँ पर काम करते हैं। तो दोस्तों यही कुछ लुक मिलता है। इसके साथ में आपको एक और लॉक स्क्रीन इसमें देखने को मिल जाती है। और इसमें बूट एनिमेशन जो है तो इसमें आपको एप्पल वाला बूट एनिमेशन दिया गया है, जो कि आपको ज़रूर पसंद आएगा, क्योंकि काफ़ी लोग चाहते हैं कि आईफोन वाला लुक हम सस्ते में पा लें। अब इस लिस्ट में जो नेक्स्ट थीम है इसका नाम है Luxy, डिजाइन का नाम Zishankhan. ये थीम भी आपको थीम स्टोर पर मिल जाएगी और इसे अप्लाई करने के बाद इसका कंप्लीट लुक दिखा देते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि क्या कुछ लुक मिलेगा इसे अप्लाई करने से पहले ही। तो यहाँ पर जो वॉलपेपर है कुछ इस तरह का रेड टाइप का वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। कंट्रोल सेंटर में आपको ब्लू कलर के जो टाइल्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर अभी मैंने डार्क मोड को ऑफ कर दिया है, तो नॉर्मल मोड में कुछ इस तरह का लुक आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर क्लॉक विजिट भी काफ़ी अच्छी है। डायल पैड का यू आई आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर बात करें इसके सेटिंग वाली लुक की, तो कुछ इस तरह का सेटिंग लुक है जिसमें आपके आइकन वगैरह जो हैं वो कम्प्लीटली चेंज हो जाएंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि ये आपको मैं नॉर्मल मोड में दिखा रहा हूँ, यहाँ डार्क मोड का भी एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिया गया है। तो डार्क मोड को इनेबल कर देंगे तो कुछ इस तरह का कंट्रोल सेंटर लुक, और ये जो आपका पूरा जो सेटिंग you आई है या डायल पैड you आई है वो आपका पूरा डार्क में चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये कुछ लुक मिलता है। आइकन वगैरह हैं वो भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। और यहाँ पर हम चलते हैं इसके लॉक स्क्रीन पर।
तो लॉक स्क्रीन पर सेम वॉलपेपर है होम स्क्रीन जैसा, क्लॉक विजिट टॉप पर दी गई है लेफ्ट साइड में, और यहाँ पर आपको एक कस्टमाइजेशन का भी ऑप्शन काफ़ी अच्छा दिया गया है, तो ये आपको यहाँ पर मिलेगा। और यहाँ पर आप जो क्लॉक विजिट है फोर काफ़ी टाइप की क्लॉक विजिट स्टाइल दी गई है, जिस तरह की भी क्लॉक विजिट स्टाइल आपको रखनी हो तो वो आप रख सकते हैं। यहाँ पर आपको एट टाइप ऑफ जो क्लॉक विजिट स्टाइल है वो दी गई हैं। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप जो क्लॉक विजिट का जो कलर है, फॉन्ट का कलर, उसे अगर आप चेंज करना चाहते हैं, डार्क करना चाहते हैं या फिर वाइट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो और भी कस्टमाइजेशन के ऑप्शन हैं उसमें आपको वॉलपेपर का भी एक ऑप्शन मिलेगा। आपको सिक्स टाइप के वॉलपेपर मिलेंगे जिन्हें आप जो भी मर्जी हो उस तरह का वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ लुक मिलता है इन थीम्स में, और अगर ये थीम पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के अमेजिंग इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता रहता हूँ।